कोरोना के बाद अब जापान में एक नया बेक्टेरिया संक्रमड फैला रहा है मांस काने वाला यह बेक्टेरिया काफी खदरनाक है वैसे ही संक्रमड खुली खाओ या चूटो की द्वारा परविश करता है यह बेक्टेरिया टॉक्सिक मैटेरियल छोडते हैं जो blood stream में मिल जाता है और body organ को नुकसान पहुचाता है। हलांकि 99% bacteria हमें कोई नुकसान नहीं पहुचाते, सिर्फ 1% ही खतरनाक होते हैं। ये bacteria मानो शरीर के अंदर मांस को खाता है और ये काफी चानलेवा है। एक्सपर्ट के अनुसार, तेजी से फैलने वाला या bacteria जापान ही नहीं, दुनिया भर के लिए चिंदा का विशाय है, अब यूरोप के 5 देशों में फैल चुका है, इससे पचने के लिए बाजार में G8 नाम की वैक्सिन भी मौचूद है, जो शरीर में एंटिबायोटिक बन और समय समय पर हाथ होते रहना है, साफ सफाई पर जादा सी जादा ध्यान देना है, फिलहार भारत में डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह देश में अभी नहीं पाया गया है, जितना होजा के वीडियो को शेयर और कमेंट्स करें, धन्यवाद